अब यहाँ पर जो नाम है वो थोड़ा सा कॉंपलेक्स है एंड सुनने भी काफी जादा मतलब एक फ्यूचरिस्टिक साउंड करता है बट यहाँ पर जो कार है वो भी बहुत जादा फ्यूचरिस्टिक डिजाइंस और डिजाइन एलिमेंट के साथ में आने वाली है आज की बदो हम बात करने हैं क्या जियूचरिक शिरोगी के अंदर आने वाला है और जीप इसको किस तरीके से इंडियन मार्केट के अंदर लेकर आने वाला है जैसा कि आप सभी को मालूम है Jeep अपनी off-road capabilities के लिए जाना जाता है Jeep की कभी भी आप शोरूं के अंदर जाएंगे तो वहाँ पर आगर आप बोलेंगे कि या हमें एक trial चाहिए आपकी गाड़ी का या test drive चाहिए तो वो आपको car की test drive तो देते हैं बट साथ में उनकी off-road capabilities भी चेक कराते हैं description में आपको कुछ दूतिंग videos मिल जाएंगी जहां पर आप देख सकते हैं किस टाइप से Jeep Compass की और जो Jeep की new cars आ रही है SUV आ रही है उसका Jeep वाले trial देते हैं अपने customers को तो बहुत unique way में वो trial दे रहा है हैं बहुत सारी off-roading capabilities वो अपनी car की check कराते हैं तो no doubt यहाँ पर जो Jeep की new Grand Cherokee आने वाली है 4x4 के साथ में उसके अंदर भी आपको सारी off-road capabilities मिलने वाली है और बहुत सारे features मिलने वाले हैं Grand Cherokee ग्लोबल मार्केट में बहुत time से आ रही है foreign countries में बट इंडिया के अंदर अब यह debut करने वाली है world के अंदर Grand Cherokee most awarded car है SUV में इंडिया में महरास्ट के अंदर Grand Cherokee की हो रही है testing अभी हाली में क्योंकि company गाड़ी को test करती है उसकी off-road capabilities को test करती है state wise and साथ में national wise तो यहाँ पर पूरी testing वगिरा हो रही है इसकी roads पे off-road capabilities इसकी check की जा रही है यहाँ पर आप कुछ images देख सकते हैं जो की शावंत वड़ी की है महरास्ट की जहाँ पर two Grand Cherokee's आप देख सकते हैं test news जो observed भी किये गए है और कुछ images आपको और सामने आ रही होगी जो की महरास्ट की है और यहाँ पर Jeep के line-up में यह new off-roading vehicle होने वाला है गाड़ी के features की बात करें तो यहाँ पर आपको seven slotted grill मिलने वाली है जो Jeep की compass में भी आती है और Jeep की जित्ती भी SUV आती है उनके अंदर आपको seven slotted grill तो मिलती है और वो भी बहुत time से चला हुआ रहा है साथ ही में bonnet design को थोड़ा सा raised किया है जिससे SUV फील और जादा appealing करके आए Grand Cherokee की इंडिया के अंदर ही manufacturing हो रही है साथ में Grand Cherokee के अंदर आपको global market में मिलते हैं तीन engine जिसमें एक आता है 2-liter का 4-cylinder turbo petrol plug-in hybrid engine जो आपको 380 PS की power generate करके देता है मही पर torque generate करके देता है 637 newton meter का इसके बाद दूसरा engine है 3.7 liter का Penta Star V6 petrol engine जो आपको power produce करके देता है 294 PS की and torque देता है 348 newton meter का मही पर जो तीसरा engine है इसका वो है 5.7 liter का V8 engine जो आपको 360 PS की power देता है और 528 newton meter का torque देता है transmission में आपको 4x4 system भी मलने वाला है गाड़ी के अंदर आपको इसमें 4 modes मिलने वाले हैं जिसमें auto, sports, snow and mud and sand mode रहेगा grand chiroki के interior में आपको 10.1 inch का है touch screen improvement system मिलने वाला है साथ में आपको digital instrument panel, head sub display, heated and ventilated seat, panoramic sunroof, wireless charging pad, auto tailgate, open and down features जैसे features बहुत सारे आपको मिलने वाले हैं तो ये सारी चीज़े आपको गाड़ी के अंदर बन लेवाली हैं तो बहुत सारे features के साथ में ये गाड़ी load होके आईगी और जैसे जैसे update साते जाएंगे तो हम आपको updated करते रहेंगे इसी के साथ अगर आपने यहां तक वीडियो देख लिए तो लाइक करें, शेयर करें हमें इंस्ट्राग्राम पर फॉलो करें टेक्निकल बोपाल ओफिशल हम आप से मिलेंगे एक और न्यू वीडियो के साथ में तब तक लिए बाई बाई